हेलो, आज हम बात करते हैं व्यापम की, जो कि पिछले वर्ष 2018-19 में पूछा गया प्रश्न है। आम आगामी वर्ष जो कि मंडी निरीक्षक होने वाला है, आप उसके लिए तैयारी कर रहे हो तो इस वीडियो को जल्द से जल्द देखें। हम कंप्यूटर के पिछले वर्ष के क्वेश्चन बताने वाले हैं, जो कि आगामी वर्ष के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। vyapam se related question आज कराऊंगा मैं, जो पिछले वर्ष का पूछा गया प्रश्न है। तो इस वीडियो को अधिक अधिक शेयर कीजिए, जिससे व्यापम या मंडी निरीक्षक की तैयारी करने वाले को बहुत ही हेल्पफुल यानी कि मददगार साबित हो सके। तो जल्द से जल्द इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह का वीडियो देखना चाहते हो, मेरे डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है, तो आप लोग जाके देख सकते हो। चलिए क्वेश्चन देखते हैं हम। तो देखते हैं कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न। हमारा क्वेश्चन क्या कहता है, रोबोटिक का ज़्यादा इस्तेमाल किस क्षेत्र में होता है? रोबोटिक मतलब रोबोट का ज़्यादा इस्तेमाल किस क्षेत्र में होता है? कुकिंग के लिए होता है? नहीं होता है। सबसे ज़्यादा पूछा गया है रोबोट का, जो रोबोट बनाया जा रहा है उसका इस्तेमाल कौन से क्षेत्र में होता है बोल रहा है। तो कौन सा क्षेत्र में होगा? मैन्युफैक्चरिंग में होगा, सबसे ज़्यादा मैन्युफैक्चरिंग में होगा, है ना दोस्तों। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, स्टोर में हर बेचने वाले उत्पाद पर छपे हुए यूनिवर्सल प्रोडक्ट को को पढ़ने के लिए उपयोग में आने वाला उपकरण क्या कहलाता है? यह बार बार पूछा गया है, यह रिपीट होने वाला क्वेश्चन है। 2019 के पटवारी में पूछा गया था ये। स्टोर में हर बेचने वाला उत्पाद, मतलब स्टोर का मतलब है दुकान, किराना दुकान, या जो भी मतलब बेचने वाला सेल है, जो छपे हुए यूनिवर्सल मतलब जैसे कि झोला में हो गया, झोला झिल्ली ये सब बोलते हैं ना, ये सब यही है जो छपे हुए प्रोडक्ट जो पढ़ते हैं ना। जैसे कि जैसे कि किसी के किसी के दुकान में जाओगे, जैसे हार्डवेयर का दुकान हो गया या साड़ी का दुकान हो गया, है ना, मैं उदाहरण दे रहा हूँ। जैसे आप चले गए कपड़ा लेने या खरीदने चले गए दुकान पर या बड़ा दुकान पर, तो उन लोगों को ग्राहक के लिए एक झोला देते हैं या झिल्ली देते हैं, उस पर लिखा रहता है कि यह कि मतलब यहाँ मिलता है, ये जो भी हो, वो सबको पढ़ने के लिए क्या करते हैं, बार कोड रीडर की आवश्यकता होती है। ये सब झोला या जो भी प्रोडक्ट है उस पर छपा रहता है, तो उसको किससे पढ़ते हैं, बार कोड रीडर से पढ़ते हैं। तो हमारा आंसर कौन सा हो जाएगा, पहला वाला, बार कोड रीडर। चलिए तीसरा क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
क्वेश्चन है तीसरा, कंप्यूटर का कौन सा भाग, कंप्यूटर का कौन सा भाग जो प्रेशर प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए। कंप्यूटर का कौन सा भाग बोला गया है, कंप्यूटर का कौन सा भाग जो प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है? तो हमारा आंसर ए है, मदरबोर्ड। मदरबोर्ड मदरबोर्ड है जो कंप्यूटर के प्रोसेसर को बाकी हार्डवेयर से जोड़ता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस वीडियो को ध्यान से देखना दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा। तो हमारा चौथा क्वेश्चन क्या है, कंप्यूटर सिस्टम को नियंत्रित करने वाले प्रोग्राम का नाम क्या है? देखो कंप्यूटर का जो सिस्टम है उसको नियंत्रित करने के लिए कौन सा प्रोग्राम होना चाहिए? हार्डवेयर प्रोग्राम होना चाहिए। तो हमारा आंसर ए आ गया ऑप्शन में, तो हमारा आंसर ए को टिक कर देंगे। बहुत ही आसान सर, आसान सवाल है। अगर कंप्यूटर के अगर कंप्यूटर का बेसिक पढ़ना चाहते हो तो इस वीडियो में डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है, आप जाकर वहां देख सकते हो। कंप्यूटर से बेसिक बता दिए गए हैं। चलिए देखते हैं हमारा पांचवा क्वेश्चन, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है और रिपीट होने वाला है। इंकजेट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करता है? मतलब एक इंकजेट प्रिंटर है जो एक इमेज को कैसे प्रिंट करेगा? तो ऑप्शन देखते हैं, एक कैरेक्टर बनाने के लिए एक समय में एक डॉट से, गलत, ये नहीं होगा। सेकंड देखते हैं, सेकंड हमारा कैरेक्टर की स्प्रे प्रिंटिंग से, मतलब इंकजेट प्रिंटर एक इमेज को कैसे प्रिंट करेगा? कैरेक्टर के स्प्रे प्रिंटिंग से। दोस्तों प्रिंटर से बहुत ही क्वेश्चन आता है, तो प्रिंटर से जितने भी टॉपिक होते हैं आप उस लोग को उस लोग को अच्छे से पढ़ लीजिए। प्रिंटर क्या होता है, प्रिंटर के कितने प्रकार होता है, जितने भी प्रिंटर से पूछा गया प्रश्न है या सिलेबस में जो प्रिंटर है उसको अच्छे से पढ़ लीजिए। बार बार प्रिंटर से पूछा जाता है क्वेश्चन। देखो एक और क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए मैं कराता हूँ उसको। कंप्यूटर से संबंधित प्रश्न जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। यह व्यापम से रिलेटेड क्वेश्चन है, व्यापम से पूछा गया प्रश्न है। जितने भी मैं टॉपिक करा रहा हूँ ये सब व्यापम के पिछले वर्ष के प्रश्न है दोस्तों। आगामी Mandi nirikshak के होने वाला है, तो इस उसकी तैयारी के लिए कम से कम एक वीडियो देखना आवश्यक है। चलिए देखते हैं डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम क्या है। देखो मैं बोला था ना, अभी जस्ट बोला था कि प्रिंटर से बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है, ये देखो पूछ लिया फिर दोबारा, रिपीट हो रहा है बार बार। डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर का दूसरा नाम क्या है? Impact printer. मैं आप लोग को बार बार बोल रहा हूँ, प्रिंटर से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं।
पेज प्रिंटर क्या होता है, लाइन प्रिंटर क्या होता है, स्प्रे प्रिंटर क्या होता है, लेजर प्रिंटर क्या होता है। मैं इसके, इस प्रिंटर के लिए एक वीडियो और बनाऊंगा, उसमें पूरा क्लियर हो जाएगा आप लोग का, ठीक है। मैं प्रिंटर से एक क्वेश्चन बनाऊंगा, मतलब एक वीडियो बनाऊंगा दोस्तों। अब हमारा सातवां क्वेश्चन क्या है, निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। ये देखिए दोस्तों, ऑपरेटिंग सिस्टम से पूछा जाता है, सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम से पूछा जाता है, ऑफिस वाला से पूछा जाता है, साधारण फूटर प्रिंटर, ये क्या है, बहुत से है जो प्रिंटर, ऑपरेटिंग सिस्टम, ये सब देखिए एंटीवायरस, वायरस, कंप्यूटर के टाइप से, इन सभी से पूछे जा रहे हैं। कंप्यूटर के प्रयोग, कंप्यूटर का अनुप्रयोग, इसी से ही क्वेश्चन पूछा जाता है व्यापम या Mandi nirikshak में। तो चलिए देखते हैं, हमारा क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है मतलब ओरेकल ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, बाकी सब क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम है। विंडो, लिनक्स और डॉस क्या है, M S DOS, Windows, Linux, M S DOS. इसमें एम एस नहीं दिया गया, सिर्फ डॉस दे दिया गया है, तो वहाँ उसके सामने में एम एस आएगा। तो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है मतलब चौथा वाला आंसर है ओरेकल। लेकिन पूछा जाए ऑपरेटिंग सिस्टम क्या है, तो ऑपरेटिंग सिस्टम क्या हो जाएगा, विंडो हो गया, लिनक्स हो गया और डॉस हो गया। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आठवां क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। देखो मैं बोला ना ऑपरेटिंग सिस्टम से फिर पूछा गया है, निम्न में से कौन सा सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम कौन कौन हो सकता है, एस एस डॉस, तीसरा है जेनिक्स, ये सब क्या है ऑपरेटिंग सिस्टम है, सिंगल यूजर है ना। यूनिक्स का क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम ही है यूनिक्स का, लेकिन पूछा गया सिंगल यूजर। सिंगल यूजर मतलब पहला है एम एस डॉस और तीसरा है जेनिक्स, ये सब सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। अगर पूछा जाता कि निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम है तो सिर्फ यूनिक्स का आता बी वाला, लेकिन पूछा क्या गया सिंगल, तो पहला और तीसरा आएगा। बहुत ही मज़ा आने वाला है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगर इसी तरह वीडियो देखना चाहते हो तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और अधिक से अधिक शेयर करो, जिससे व्यापम की तैयारी करने वाले विद्यार्थियों को लाभ हो सके। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मेरा यूट्यूब चैनल का नाम है maths education by rupesh sir. YouTube पर जाकर सर्च करें, आप लोगों को आसानी से कंप्यूटर से संबंधित सवाल मिल जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा नौवां क्वेश्चन है M S office software group के साथ, M S office software group के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है। तो हमारा तीसरा वाला आंसर हो जाएगा एम एस पावर पॉइंट, मतलब M S office, M S office software group के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन में आता है, पावर पॉइंट आता है दोस्तों, याद रखना। ये सब पूछा जाता है। एक्सेल क्या होता है, वर्ड क्या होता है, वर्ड मतलब टाइपिंग करने वाला, एक्सेल मतलब जोड़ना घटाना, जैसे कि दुकानों में प्रिंट रहता है ना, दुकानों में जोड़ मतलब जो भी सामान का लिस्ट वगैरह बनाते हैं सब किससे बनाते हैं, एक्सेल से बनाते हैं। पावर पॉइंट क्या है, मतलब प्रेजेंटेशन, ये सब जैसे कि किसी भी चीज़ के लिए प्रेजेंटेशन देते हैं ना, ये सब पावर पॉइंट है। पावर पॉइंट जैसे कि जैसे कि मैं एक एग्जांपल देता हूँ, क्या एग्जांपल दूँ, जैसे कंपनियों में बड़े-बड़े जो ऑफिसर रहते हैं, जो कंपनी में जो अच्छे-अच्छे खास व्यक्ति रहते हैं, वो सब प्रेजेंट प्रेजेंटेशन दिखाते हैं ना, वही है ये सब पावर पॉइंट। और एम एस एक्सेल क्या आता है, वही सब गुणा भाग जोड़ घटाना ये सब वो करते हैं, टाइपिंग वगैरह ये सब वर्ड। चलिए देखते हैं पूछा क्या गया है। A M S office software के ग्रुप के साथ कौन सा स्प्रेडशीट एप्लीकेशन आता है, तो हमारा तीसरा आंसर हो जाएगा। हमारा लास्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है? फुटर, हेडर फुटर मतलब मैं बताया ना पहला वाला वीडियो में बताया था हेडर फुटर कहाँ होता है। हेडर फुटर का मतलब होता है हर पन्ने पर, हर पन्ने पर। अब इसको थोड़ा भाषा चेंज कर दिया गया है। साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है, फुटर बस दे दिया, हेडर को नहीं दिया है। तो यहीं पर कंफ्यूजन होते हैं बच्चे, यहीं पर कंफ्यूज हो जाते हैं कि सिर्फ फुटर पूछा गया है तो क्या लिखेंगे, मतलब कोई भी ऑप्शन मार के आ जाते हैं टिक वगैरह, है ना। तो ये सब नहीं करना है दोस्तों, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना है। साधारणतः फुटर कहाँ पर प्रिंट होता है, फुटर दिया है मतलब क्या करेगा, हमेशा हर पृष्ठ में, सभी पृष्ठ में, हर पन्ने पर, ये सब पूछा गया है। आंसर में हमेशा क्या क्या आएगा, हर पन्ने पर या सभी पृष्ठ पर या बार बार पृष्ठ पर, ये सब आंसर रहेगा, है ना। इसी तरह आप लोग को वीडियो अच्छा लगे तो धन्यवाद दोस्तों। जल्द से जल्द इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, ताकि जल्द से जल्द और इसी तरह का क्वेश्चन ला सकूं। चलिए दोस्तों, जय हिंद।